जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। पिछले कुछ एक दो तीन महीने से एशिया कप को लेकर जो गहमा गहमी है वो कुछ ज्यादा ही तेज हो चुकी है। BCCI इस बात पे अड़ा हुआ है कि हम Pakistan जाकर नहीं खेलेंगे और PCB इस बात के ऊपर अड़ा हुआ है कि भैया खेलेंगे तो Pakistan में ही खेलेंगे। जाहिर सी बात है, भिखारी के कटोरे में दो चार आने आ जाएंगे तो उसका क्या बिगड़ जाएगा। इसीलिए वो इसी बात पर अड़ा हुआ है कि भैया हमारे खिलाड़ियों के आटे दाल चावल का जो इंतजाम है उसको आप ना ही तोड़ें तो बेहतर रहेगा। लेकिन हाँ, आगे बढ़ने से पहले यदि अभी तक आप लोगों ने मेरा अमेरिका की गिरती हुई इकोनॉमी के ऊपर ये वीडियो नहीं देखा है तो ये वीडियो जाकर जरूर देखें, काफी डिटेल में अच्छा वीडियो बनाया है। आई बटन पे आपको इसका लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका लिंक मिल जाएगा। और अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इस चैनल को जाकर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि वहां पर मैं कुछ इसी प्रकार के डिटेल्ड एनालिटिक वीडियो आपके लिए लाता रहा। खैर जो भी हो, लेकिन BCCI जो है दाव पे दाव खेला जा रहा है। इस पूरे प्रकरण में जिस प्रकार के दाव पेच खेले जा रहे हैं उसको देखकर आपको ऐसा ही लगेगा कि यहां पर भी अब राजनीति वाकई में हावी हो चुकी है। लेकिन अगर हम भारत के लिहाज से बात करें तो ये ठीक भी है। भारत नहीं चाहता कि Pakistan के साथ किसी भी प्रकार के ताल्लुकात रखे जाएं और उसके लिए वो ठीक भी है। अब देखिए, यहां पर दरअसल हुआ यह है कि Jay Shah ने एक ऐसा तुरुप का इक्का निकाल दिया है कि Pakistan के लिटरली उसको औकात दिख जाएगी, तमाचा पड़ेगा सो अलग, और वो भी किसके सामने। दरअसल Pakistan की अगर हम बात करें तो वो श्रीलंका, बांग्लादेश, अफगानिस्तान, इन देशों को अपने से छोटा ही मांगता है। अब ऐसे में आईपीएल फाइनल देखने के लिए Jay Shah ने जो काम किया है उसके बाद Pakistan लिटरली यही फील करेगा कि भैया ये दुख काहे खत्म नहीं होता बे। दरअसल इंडियन प्रीमियर लीग के बारे में अगर हम लोग बात करें तो IPL 2023 का फाइनल मुकाबला 28 मई को अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाना है। ये मैच देखने के लिए बांग्लादेश, अफगानिस्तान और श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष पधारने वाले हैं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड सचिव Jay Shah ने गुरुवार को कहा कि अभी तक Asia Cup 2023 की मेजबानी के संबंध में कोई आखिरी फैसला नहीं लिया गया है। श्रीलंका, बांग्लादेश, अफगानिस्तान क्रिकेट बोर्ड के अध्यक्ष आईपीएल फाइनल देखने आ रहे हैं। इस दौरान हम एशिया कप पर चर्चा जरूर करेंगे और सही समय पर आखिरी फैसला भी लेंगे। दरअसल आईसीसी के कैलेंडर में 2023 में होने वाले एशिया कप की जो मेजबानी है वो Pakistan को दी गई है। BCCI ने कैलेंडर जारी होते ही यह साफ कर दिया था कि भारतीय टीम खेलने के लिए Pakistan नहीं जाएगी। BCCI ने सुरक्षा का हवाला दिया था। BCCI ने एशिया कप किसी न्यूट्रल वेन्यू पर कराने के लिए भी कहा था, लेकिन PCB नहीं माना, क्योंकि अपनी बिगड़ी हुई इकोनॉमिक कंडीशन को संवारने के लिए उसे एशिया कप से ही पूरी उम्मीद है। हालांकि Pakistan ने टूर्नामेंट को हाइब्रिड मॉडल पर कराने का प्रस्ताव भी दिया था। इसके मुताबिक भारत के सभी मैच बाहर कर दिए जाएंगे। टूर्नामेंट के बाकी के मैच Pakistan में होंगे और अगर भारत फाइनल में पहुंच जाता है तो फाइनल भी Pakistan के बाहर ही होगा। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक PCB के इस हाइब्रिड मॉडल को सदस्य देश मतलब कि श्रीलंका और बांग्लादेश ने खारिज कर दिया था। हालांकि एशियन क्रिकेट काउंसिल ने कोई औपचारिक बयान तो नहीं दिया, वहीं श्रीलंका क्रिकेट और बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड ने एशिया कप टूर्नामेंट को Pakistan से बाहर न्यूट्रल वेन्यू पर कराने के मामले में BCCI का पूरा सपोर्ट कर दिया था। दोनों देशों के बीच में आखिरी बायलैटरल सीरीज जनवरी 2013 में भारत में हुई थी। Pakistan ने इस दौरे पर 3 वनडे और 2 टी ट्वेंटी मैच खेले थे। इसके बाद दोनों देश मल्टीनेशनल टूर्नामेंट में ही भिड़े।
दोनों के बीच में सभी फॉर्मेटों में कुल जमा पंद्रह मुकाबले खेले गए हैं। इनमें आठ वनडे और सात टी ट्वेंटी खेले गए। इसमें भारत ने ग्यारह और Pakistan ने चार मैच जीते हैं। अब अगर आपको लग रहा होगा कि भाई आखिर ये जो दूसरे देश हैं, जैसे श्रीलंका हो गया, अफगानिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, ये लोग हाइब्रिड मॉडल के ऊपर क्यों नहीं मान रहे हैं, मतलब इनका तो कुछ भी नहीं जाएगा ऐसा करने में। तो देखिए जाएगा, जाएगा इसलिए क्योंकि जो भी खिलाड़ियों के आने जाने का खर्चा होगा वो खर्चा सभी देशों को मिलकर वहन करना होगा। ऐसे में हर देश को जो पार्टिसिपेशन अमाउंट मिलता है उसमें एक बड़ी कमी आएगी। और जाहिर सी बात है कोई भी देश, चाहे हम अफगानिस्तान की बात करें या फिर श्रीलंका की बात करें, जिनके की आर्थिक हालात पूरी दुनिया के सामने पता ही है, ये दोनों देश नहीं चाहेंगे कि कहीं से कहीं तक भी उनको नुकसान हो। तो ऐसे में वो Pakistan के हिमायती तो बन नहीं सकते और इसीलिए अब वो Pakistan का खुलकर विरोध भी कर रहे हैं। अट्ठाईस मई के बाद में एशिया कप को लेकर जो भी फैसला हो, Pakistan की नींद जरूर उड़ गई है। मेरे सुने फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।